मुस्लिम समुदाय का पवित्र रमजान का महीना शुक्रवार की शाम से शुरू हो रहा है, लेकिन पहला रोजा शनिवार को है। महीने भर चलने वाले इस इबादत के त्योहार पर भी लॉकडाउन का असर देखने को मिलेगा। रोजेदारों के लिए खजूर से रोजा खोलना सुन्नत माना जाता है, इसलिए मुस्लिम समुदाय खजूर से ही रोजा खोलना पसंद करता है। लेकिन कोरोना वायरस और लॉकडाउन के चलते इस बार मुस्लिम समुदाय को रोजा खोलने के लिए खजूर की किल्लत पड़ सकती है। लॉकडाउन के चलते भोपाल में खजूर की कमी है, लेकिन ग्राहक भी बाजार में मौजूद खजूर खरीदने नहीं पहुँच पा रहे। लॉकडाउन के कारण अब तक भोपाल के थोक कारोबारियों ने खजूर के ऑर्डर नहीं दिए हैं। वहीं लॉकडाउन के चलते अन्य राज्यों से भोपाल आने वाला माल भी नहीं आ पा रहा। ऐसे में रमजान के दौरान लोगों को इफ्तारी में खजूर की किल्लत का सामना करना पड़ सकता है।